Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान सहकारी भर्ती बोर्ड राजस्थान सरकार की एक और न्यू नोटिफिकेशन के बारे में और इसकी Eligibility कंडीशंस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन इनवाइट की गई है ये आपके वेरियस पोस्ट के लिए रहेगी, जिसमें 503 पोस्ट यहाँ पर इनवाइट की गई है। RCDF Rajasthan dairy द्वारा जो वैकेंसी इनवाइट की गई है इसके लिए आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हैं। RCDF है क्या? तो ये friends Rajasthan cooperative dairy federation limited Jaipur की वैकेंसी है और इसमें फ्रेंड्स जो ऑनलाइन फॉर्म है ये 29 जनवरी 2021 से स्टार्ट हो गए हैं। 26 फरवरी 2021 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। साथ में फ्रेंड्स फॉर्म फिलअप का वीडियो भी आपको अवेलेबल करा दिया गया है। अगर आप फॉर्म को फिल करना चाहते हैं, आप एलिजिबल हैं, तो स्टेप बाय स्टेप सारी प्रोसेस आप इस वीडियो में चेक कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स इस नोटिफिकेशन को देखने से पहले फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे फ्रेंड्स आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। बात करते हैं फ्रेंड्स इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये रिक्रूटमेंट है ये वेरियस पोस्ट के लिए रहेगी Rajasthan cooperative dairy federation limited में और इसके एफिलिएटेड जिला दुग्ध उत्पादक सहकारी संघ में। अब यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये वैकेंसीज हैं इनमें सबसे पहले आपको यहाँ पर जो पोस्ट है उसके अकॉर्डिंग आपको वैकेंसी, साथ में आपका जो पे बैंड है, ग्रेड पे है और नंबर ऑफ वैकेंसीज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। तो आपको यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग जो भी आपकी Eligibility होगी उसके अकॉर्डिंग अपनी पोस्ट अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर फ्रेंड्स इसके फर्दर Eligibility कंडीशंस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहले जो ये वैकेंसी है इसमें friends all India candidate eligible है, कोई भी इसमें आवेदन कर सकता है और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको डिटेल मिल जाएंगी और यहाँ पर आपको अप्लाई का प्रोसेस बताया गया है। साथ में फ्रेंड्स मैंने आपको वीडियो के माध्यम से भी डिटेल बता दी है कैसे आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो अप्लाई ऑनलाइन की प्रोसेस है इसमें फ्रेंड्स अगर आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। अब आपको हर एक पोस्ट के लिए अलग अलग फॉर्म फिल करना होगा, अलग अलग पेमेंट करना होगा फीस का, जो कि फ्रेंड्स आप ऑनलाइन मोड में जमा करा सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर इसका जो एग्जाम है उसके लिए फ्रेंड्स आपको एग्जामिनेशन फीस पे करनी होगी हर एक पोस्ट के लिए, जिसमें बारह सौ रुपये फीस रहेगी जनरल कैंडिडेट के लिए या फिर क्रीमी लेयर के बीसी या एमबीसी कैंडिडेट के लिए या फिर अदर स्टेट कैंडिडेट के लिए। अगर आप कैंडिडेट हैं एससी एसटी के या फिर नॉन क्रीमी लेयर बीसी या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं, एमबीसी कैंडिडेट है या पीएच कैंडिडेट है राजस्थान के, तो आपको छह सौ रुपये फीस यहाँ पर पे करनी होगी और जैसे मैंने कहा ऑनलाइन मोड में आप इस फीस को जमा करवाएंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर जो डिटेल्स दी गई है जिसमें आपका पीरियड ऑफ ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है उनतीस जनवरी से छब्बीस फरवरी तक आपका चलेगा। एग्जामिनेशन होगा फ्रेंड्स यहाँ पर आपका, इसमें 120 मिनट का समय आपको मिलने वाला है और रिटन एग्जामिनेशन के बेसिस पर और स्किल टेस्ट के बेसिस पर। स्किल टेस्ट यहाँ पर सभी पोस्ट का नहीं होगा, जिसमें भी एप्लीकेबल होगा उसके लिए आपका स्किल टेस्ट रखा जाएगा। अब यहाँ पर जो Syllabus है वो आपको यहाँ पर दिया गया है, साथ में एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको दी गई है।
इसमें फ्रेंड्स आपको पोस्ट वाइज सारी डिटेल्स देखने को मिल जाएगी। बात करें चाहे असिस्टेंट मैनेजर की या फिर आप बात करें यहाँ पर जनरल मैनेजर की, तो आपको यहाँ पर वैकेंसीज की डिटेल साथ में आपका जो Syllabus है वो आपको यहाँ पर दिया गया है। अब शॉर्ट में अगर बात करें यहाँ पर वैकेंसीज के, यहाँ पर आपकी Eligibility कंडीशंस की, तो फ्रेंड्स जनरल मैनेजर के लिए डिग्री के साथ में आपका टेन ईयर का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड किया गया है। डिप्यूटी मैनेजर में भी आपसे पाँच साल का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड किया गया है और असिस्टेंट मैनेजर में भी दो साल का एक्सपीरियंस आपसे मांगा गया है। असिस्टेंट अकाउंटेंट में friends second class PG pass out होना आपका जरूरी है पाँच साल के एक्सपीरियंस के साथ। एमएससी आपके पास है केमिस्ट्री में और दो साल का एक्सपीरियंस है तो असिस्टेंट डेयरी केमिस्ट के लिए के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। Boiler ऑपरेटर में फ्रेंड्स बॉयलर अटेंडेंट सर्टिफिकेट दो साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। जेई सिविल में फ्रेंड्स बीई सिविल या डिप्लोमा है आपके पास सिविल इंजीनियरिंग में तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। लैब असिस्टेंट में graduate in science with chemistry और दो साल का एक्सपीरियंस। डेयरी टेक्नीशियन के लिए डिप्लोमा इन मैकेनिकल या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग या फिर इंडियन डेयरी डिप्लोमा आपके पास किया हुआ है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। इलेक्ट्रीशियन में आईटीआई इलेक्ट्रिक आपसे मांगा है, दो साल का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस। जूनियर अकाउंटेंट में फ्रेंड्स दो साल का आपके पास second class pass out commerce graduate degree या पीजी डिग्री आपसे कॉमर्स में मांगी गई है। प्लांट ऑपरेटर में फ्रेंड्स आपके पास आईटीआई है, किसी भी ट्रेड में आप अप्लाई कर सकते हैं। लाइव स्टॉक सुपरवाइजर में सीनियर सेकेंडरी साइंस के साथ और एक साल का सर्टिफिकेट कोर्स है तो आप इस पर आवेदन कर पाएंगे। डिप्लोमा है इंजीनियरिंग में, रेफ्रिजरेशन में या फिर आईटीआई है और चार साल का एक्सपीरियंस है तो आप रेफ्रिजरेशन ऑपरेटर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आईटीआई है आपके पास फीटर या वेल्टर में और दो साल का एक्सपीरियंस है तो आप इस पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हो जाएंगे। आठवीं क्लास पास आउट कैंडिडेट के लिए भी हेल्पर या डेयरी वर्कर की वैकेंसी यहां पर निकाली गई है। सीनियर सेकेंडरी के साथ तीन साल का एक्सपीरियंस है तो डेयरी सुपरवाइजर के लिए, और सीनियर सेकेंडरी और तीन साल का एक्सपीरियंस है तो विलेज एक्सटेंशन वर्कर या डेयरी सुपरवाइजर के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो शॉर्ट में मैंने आपको यह जानकारी प्रोवाइड कर दी है। आप जिस भी पोस्ट को सेलेक्ट करते हैं, जिस भी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं, उस पोस्ट के लिए फ्रेंड्स आप यहाँ पर इसकी जो फुल डिटेल है वो यहाँ पर चेक कर सकते हैं। साथ में इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है या Exam Pattern है वो भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर फुल डिटेल्स मिल जाएंगी इसी नोटिफिकेशन में, चाहे इसका Syllabus हो या फिर इसकी Eligibility कंडीशंस हो, वो सारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो सिलेक्शन प्रोसीजर है इसमें फ्रेंड्स फोर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके होंगे और जनरल मैनेजर के लिए एक मार्क्स मिलेगा आपको हर एक क्वेश्चन के लिए और नब्बे मिनट का समय रहेगा। बाकी अदर जितनी भी पोस्ट है उनके लिए हर एक क्वेश्चन के लिए दो मार्क्स आपको मिलेंगे, सिक्सटी मिनट का समय मिलेगा और कोई भी नेगेटिव मार्किंग आपकी यहाँ पर नहीं है इस पूरे एग्जाम में। सिलेक्शन प्रोसीजर में फ्रेंड्स यहाँ पर थर्टी थ्री परसेंट आपको लाने होंगे। अगर आप जनरल ओबीसी हैं, एससी एसटी हैं तो ट्वेंटी एट परसेंट आपको लाने होंगे। और फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए चीज़ ध्यान रखिएगा, ये मिनिमम आपकी परसेंटेज है, इसके अलावा जो कट ऑफ जाएगी वो फ्रेंड्स आपकी अलग जाने वाली है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आप मेल कैंडिडेट हैं, फीमेल कैंडिडेट हैं, दोनों ही एलिजिबल हो जाते हैं। जैसे मैंने कहा यहाँ पर आपको प्रेफरेंस देनी होगी और आप यहाँ मल्टीपल पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, हर एक अलग अलग पोस्ट आपको देना होगा। इसके अलावा एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में मैंने आपको शॉर्ट में बता दिया है। एज क्राइटेरिया इक्कीस से चालीस साल रहेगा, एक सात दो हज़ार को ही आपका काउंट होने वाला है। अगर आप रिजर्व कैंडिडेट हैं तो आपको अपर एज में यहाँ पर छूट मिल जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको जो आपके रिजर्वेशन कैटेगरीज हैं उससे रिलेटेड जानकारी आपको यहाँ पर प्रोवाइड की गई है। आपके सर्टिफिकेट से रिलेटेड जानकारी आपको यहाँ पर प्रोवाइड की गई है। बेसिकली यहाँ पर सर्टिफिकेट आपको राजस्थान का ही लगाना है क्योंकि राजस्थान के निवासी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं रिजर्वेशन के साथ। अगर आप अदर स्टेट कैंडिडेट हैं तो जनरल में ही काउंट होंगे, तो इसलिए आपको जनरल से ही फॉर्म को फिल करना होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स नीचे आपको दिए गए हैं एनेक्सर्स। अब एनेक्सर में आपको क्या क्या डिटेल्स दी गई हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स एनेक्सर मिलेगा आपको पेज नंबर 78 पर, जो कि एनेक्सर 1 जिसमें है, इसमें आपको एग्जाम सेंटर दिए गए हैं। जनरल मैनेजर के लिए आपका सिर्फ सेंटर है जयपुर, और बाकी की जो भी पोस्ट रहेंगी उसके लिए आपके यहाँ पर 9 सेंटर्स रहेंगे। अजमेर, अलवर, बीकानेर, जयपुर, जोधपुर, कोटा, सीकर, श्रीगंगानगर, उदयपुर। यहाँ पर आपको सेंटर्स दिए गए हैं। आपको एक सेंटर चूज करना है आपके इस फॉर्म में। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर एनेक्सर 2 जो है इसमें पे स्केल आपको दिया गया है, किस पोस्ट के लिए क्या पे स्केल रहेगी और क्या ग्रेड पे आपकी यहाँ पर रहने वाली है, इसकी जानकारी आपको यहाँ पर इस सेक्शन में देखने को मिल जाती है। इसके बाद यहाँ पर कोऑपरेटिव इंस्टीट्यूट के कोड दिए गए हैं जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, और इनमें ही आपको प्रेफरेंस देनी होगी। जब आप इस फॉर्म को फिल करते हैं तो वहाँ पर आपसे प्रेफरेंस मांगी जाती है, जो कि आप यहाँ पर 1 2 3 नंबर करते हुए प्रेफरेंस को देंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी प्रेफरेंस को देना चाहें वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद एनेक्सर 4 में फ्रेंड्स आपके फोटोग्राफ और सिग्नेचर और लेफ्ट थंब इंप्रेशन और साथ में हैंड रिटन डिक्लेरेशन जो कि आप अपलोड करेंगे, इससे रिलेटेड आपको साइज वगैरह यहाँ पर दिया गया है, तो आप यहाँ पर इसको भी चेक कर सकते हैं। बाकी इसकी डिटेल मैंने आपको वीडियो में बताई है, फॉर्म फिलअप के वीडियो में। तो यहाँ पर शॉर्ट में मैंने आपको प्रोसेस बता दी है, Eligibility कंडीशंस बता दी है, सिलेक्शन प्रोसीजर अपनी पोस्ट के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं। ऑल इंडिया वैकेंसी है, मल्टीपल पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। फीस की जानकारी या फिर आपके एग्जाम सेंटर की जानकारी आपको पहले से ही प्रोवाइडेड है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड की है, साथ में इसके फॉर्म फिलअप का वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पर जाकर डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको चाहते हैं कि ऐसे ही नोटिफिकेशंस आपको मिल सके तो आप jobrasta डॉट कॉम पर विजिट कर सकते हैं। साथ में हमारे YouTube channel A twenty four knowledge को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो फ्रेंड्स फिर मिलेंगे एक न्यू वीडियो के साथ, न्यू जॉब रिक्रूटमेंट के साथ। तो ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.